साथियों नमस्ते यह मनिकर्ण यमाचल का एक जेगे हैं जहां पर श्यूमंदिर और आप देखेंगे कि इतना अद्बुत यह नजारा आपको दिखेगा कि शादी से पहले कभी आपने नहीं देखा होगा जो लोग ऐसा सोचते कि इश्वर नहीं है वह इसे देखने के बाद कभी उनको इस तरह की गलत पहामी नहीं होगा उनको एकीन होगा कि इश्वर है डैविक शक्ती है जिसकी वज़े से यहां की प्रकति है बिल्कुल विपरीद है एक तरफ पुरा ठंडा है दूसरी तरफ पुरा गरम है वाये दिखाते हैं यहां पर उबलते हुए पानी के क कुंड अब देख रहे हैं इतनी तेज यह पानी उबल रही है कि जिसको शायद किसी साधन के माध्यम से इतना तेज उबाल नहीं कर सकते हैं और यहां पर यह कुंड है जहां पर सभी लोग उस्नान करते हैं उस कुंड में जब प्रवेश करो तो लगता शरीर जल जाएगा लेकिन प्रवेश करनिंग बार टेंपरेचर जुए सरीर का एकड़म बराबर हो जाता है और सरीर में कोड़ी भी पीडा नहीं होती है इसके ताप के कारण तो सचमुच पूरी तरह अद्बुत है यह और आप उदर देख रहे हैं ढका हुआ पातर है जिसमें यह भोजन प कोई ऐसी शक्ति हैं जिसकी वज़े से पूरी स्रिस्ति संचालित हो रही है ब्यवस्तित है और अपने कार्य में सब कुछ अपने समय पर हो रहा है यह आप जो ने देखा नदी पह रही है पहाड़ों के बीच से वह पार्वती नदी के नाम से जानी जाती है और इस जगह अपर हमें जिसेगा को कहते है मनी कर्ड इमाचल प्रदेश का एक बहुत खूपचुरत जगह है और यहां बहुत यह अद्बुत प्रक्तिती है एक तरफ ठंडी जल की धारा बह रही है और उसी तरफ यह धूंद देखना है यही शूमंदिर में एक बहुत ही बड़ा उब लेकीन नहीं हो सकता कि यह शम्ता एक पाई जाती है जरूर आईये मनी कर्ड इमाचल प्रदेश के इस खूपचुरत जगह पर